नमस्कार, स्टडी मटेरियल्स में आपका स्वागत है। तो आपका Jawahar Vidya Mandir Ranchi की तरफ से कुछ टीचर वैकेंसी आया हुआ है। क्या कुछ वैकेंसी आया हुआ है हम लोग डिटेल से उसको जानेंगे। उसका जो वेबसाइट है देखिए यहाँ पे आपको शो कर रहा होगा, और इसका जो लिंक है उसको मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा, तो वहाँ से जा कर के आप इसे ओपन कर सकते हैं। चलिए देखते हैं क्या कुछ वैकेंसी आया हुआ है। तो इसके लिए इसको क्लिक करना होगा और इसमें क्लिक करने के बाद आपको इसको क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए इसमें आना होगा। और आने के बाद यहाँ देखिए आपका वैकेंसी शो कर रहा है, यहाँ वैकेंसी शो कर रहा है, देख सकते हैं। यह जो है वैकेंसी इस तरह ओपन हुआ आपका, इस तरह का ओपन होगा। और उसके बगल में आपको उसका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वह भी आपको मिल जाएगा। इसमें जो नोटिस है आपका वैकेंसी का आप देख सकते हैं। देखिए इसमें इंग्लिश है टीजीटी के लिए, वही टीजीटी के लिए हिस्ट्री भी है, टीजीटी साइंस के लिए आपका केमिस्ट्री भी है, काउंसलर है, पीआरटी इंग्लिश है, पीआरटी मैथ्स है, और यहाँ पे लैब असिस्टेंट का भी पोस्ट निकल करके आया हुआ है। देख सकते हैं आपका बायो के लिए है, आपका केमिस्ट्री के लिए है, और आपका फिजिक्स लैब के लिए निकल करके पोस्ट आया हुआ है। टीजीटी, टीजीटी इंग्लिश के लिए आपका एक पोस्ट निकल करके आया हुआ है। और आपका जो क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेंशन किया गया है आपका क्वालिफिकेशन क्या होगा। आपका टीजीटी इंग्लिश के लिए एक पोस्ट आया है, उसका क्वालिफिकेशन। वहीं आपका इधर में टीजीटी सोशल साइंस के लिए क्वालिफिकेशन दिया गया है, क्या आपका क्वालिफिकेशन होने वाला है देख सकते हैं। अगर आप योग्यता रखते हैं तो इसे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ टीजीटी साइंस के लिए है, वन पोस्ट के लिए आया है। काउंसलर के लिए वन पोस्ट है आपका, क्या आपका होगा एडुकेशन आप देख सकते हैं। पीआरटी के लिए यहाँ पर देखिए आपका पीआरटी मैथ्स के लिए भी वन पोस्ट, पोस्ट निकल करके आया हुआ है, क्वालिफिकेशन यहाँ मेंशन किया गया है। यहाँ पर लैब असिस्टेंट जो है आपका, आपका बायो केमिस्ट्री वगैरह का, फिजिक्स वगैरह का सब यहाँ पे डिटेल दिया गया है उसका। उसके बाद यहाँ पर आपका सैलरी जो है आपका मेंशन किया गया है, आपका सैलरी क्या होने वाला है, तो काफ़ी अच्छा सैलरी होने वाला है, आप देख सकते हैं।
तो इस तरह यहाँ पे क्या है, जवाहर विद्यालय के तरफ से आपका वैकेंसी आया हुआ है। काफ़ी अच्छा वैकेंसी है, काफ़ी अच्छा सैलरी भी है इसका। अगर आप योग्यता रखते हैं तो इसे क्या है, आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे दिए गए एड्रेस जो है, यहाँ पे दिए गए जो एड्रेस है आप देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पे क्या है, जो एप्लीकेशन फॉर्म जो है उसे डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद आपको उसे फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे रिसेंटली जो पासपोर्ट साइज फ़ोटो खिंचवाए होंगे उसको भेजना है और अटेस्टेड फ़ोटो को जो है आपका सर्टिफिकेट उसको अटेस्टेड करके आपको भेजना है। आप इसे रजिस्टर्ड पोस्ट ऑफिस से भेज सकते हैं या स्पीड पोस्ट वगैरह से भेज सकते हैं। यहाँ पे इसको एड्रेस जो है आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे आपका एड्रेस दिया हुआ है, कब तक भेज सकते हैं इसे, तो देखिए यहाँ पे मेंशन किया गया है सोलह तीन दो हज़ार बाईस तक वहाँ क्या है पहुँच जाना चाहिए ये यह जो एड्रेस दिया गया है उस पर। तो अगर आप योग्यता रखते हैं तो इसे अप्लाई कर सकते हैं। और आपको स्कैन कॉपी जो है आपको देखिए यहाँ से आपको कुछ लिखा गया है उस पर सेंड करना है, यहाँ पर भेजना है। जो इसका जीमेल आईडी दिया गया है, ईमेल आईडी उस पर। अब चलते हैं हम लोग इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म जहाँ से अप्लाई करना है उस पर। यहाँ से आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर आपका यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा आपका। यहाँ से आ करके आप एप्लीकेशन फॉर्म इसका डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, थैंक यू. यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।